हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम है MeenA मलिक और आपका मेरे यूट्यूब चैनल StudY LoveR पर स्वागत है। जैसा कि अब तक हम Understanding the Quadrilateral की 3.1 और 3.2 एक्सरसाइज डिस्कस कर चुके हैं और साथ में ही हमने 3.3 के जो एनसीईआरटी बुक में हमें कुछ एग्जाम्पल और कुछ बेसिक कंसेप्ट दिए होते हैं वो भी हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक मेरी वो वीडियोस नहीं देखी या फिर उनसे रिलेटेड कुछ भी आपको जानकारी चाहिए, बेस को अपना क्लियर बनाना है, तो आप मेरी उन वीडियोस को विजिट करके देख सकते हो। उनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप जैसे ही StudY LoveR जैसे मेरे चैनल को विजिट करोगे तो वहाँ पे भी जब playlist में जाओगे तो वहाँ पे भी आपको Understanding the Quadrilateral नाम से एक playlist मिलेगी और वहाँ पे जाके आप वो चेक कर सकते हो। ठीक है, तो अब हम जो आए हैं, अब हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो है हमारा जो एक्सरसाइज है 3.3, उसके बारे में हम अब डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल हमने कंप्लीट कर लिए थे डिस्कस, लेकिन अब हमारी एक्सरसाइज की बारी है। तो जो लास्ट वीडियो है पहले उसके बारे में थोड़ा सा हम रिवाइज़ कर लेते हैं, क्योंकि उसके बारे में ही अब क्या होगा, यूज़ होगा इसके अंदर जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। तो हमने उसके अंदर क्या क्या डिस्कस किया था कि जो हमारे टाइप ऑफ Quadrilateral होते हैं वो कितने टाइप थे हमारे पास, तीन टाइप हमने डिस्कस किए थे यहाँ पे। ठीक है, वैसे तो होते तो कहीं बहुत सारे हैं और भी, ठीक है, लेकिन अभी हमारे जो एट्थ क्लास है उसके अंदर हमारे पास कितने हैं, थ्री टाइप हैं। थ्री टाइप में एक हमारे पास trapezium है। trapezium जिसके अंदर हमने डिस्कस किया था कि जो हमारी एक जो पेयर है वो क्या होनी चाहिए, Parallel होनी चाहिए, चाहे दो जो सेकंड पेयर है वो Parallel हो या ना हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और kite में हमने देखा था कि जो उसकी एडजेसेंट साइड है एक पेयर वो क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, तो वो थी हमारी kite, kite जो सेकंड टाइप थी हमारी Quadrilateral की। और जो थर्ड टाइप थी हमारी Quadrilateral की वो हमने डिस्कस की थी parallelogram. और जो हमने सारा डिस्कस किया था वो किसके बेस पे किया था, parallelogram पे। और फिर बाद में हमने उसके जो प्रॉपर्टी थी वो भी डिस्कस की थी। जो उसकी प्रॉपर्टीज थी वो क्या क्या थी, तो जो फर्स्ट जैसे हमारा जो parallelogram था उसकी फिगर कुछ ऐसी थी, यहाँ पे ये इक्वल हैं, ये दोनों साइड इक्वल हैं, आमने सामने वाली साइड इक्वल हैं, जैसे हमने नाम दे दिया ए बी सी और डी। तो यहाँ पे क्या होगा, जो ए बी है वो Parallel है सी डी के और जो बी सी है वो Parallel है ए डी के। एक प्रॉपर्टी तो हमने ये पढ़ी थी, दूसरी प्रॉपर्टी थी कि ये इक्वल भी होंगी साथ में, ठीक है। और जो तीसरी प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी वो पढ़ी थी हमने एंगल की, कि जो उन उसके अपोजिट एंगल होते हैं वो इक्वल होते हैं। जैसे एंगल ए है जो वो इक्वल है यहाँ पे एंगल सी के, ठीक है। और इस जो एंगल ए है इसको हम डी ए बी एंगल भी बोल सकते हैं, क्योंकि जो हमारा एंगल होता है वो बीच में, बीच वाला रिप्रेजेंट करता है। जैसे यहाँ पे ए रिप्रेजेंट कर रहा है, जैसे इसको डी सी बी बोल सकते हैं। अगर हम बी की बात करें तो ए बी सी बोल सकते हैं एंगल, और डी एंगल की बात करें तो सी डी ए या फिर ए डी सी, ठीक है। तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे जो अपोजिट एंगल होंगे वो इक्वल होंगे। जो फिफ्थ प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी फोर्थ सॉरी, कि जब हम डायगोनल ड्रॉ करेंगे तो डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे, बाइसेक्ट करेंगे तो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे, ठीक है। ये थी हमारी फोर्थ प्रॉपर्टी। फिफ्थ प्रॉपर्टी हमने डिस्कस की थी कि जो हमारे यहाँ पे एडजेसेंट एंगल होते हैं, जैसे ये वाला और ये वाला, इन दोनों का जो सम होगा वो 180 डिग्री होगा। Supplementary adjacent angles are supplementary angle, इसका और इसका सम 180 होगा, इसका और इसका सम 180 होगा। एडजेसेंट मीन्स जो नज़दीक नज़दीक हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी कुछ प्रॉपर्टीज़ जो हमने लास्ट जो हमारी वीडियो थी उसके अंदर डिस्कस कर ली थी। तो अब हम इनके बेस पे ही कुछ न्यूमेरिकल्स अब डिस्कस करते हैं जो हमारे 3.3 एक्सरसाइज के हैं, और जिसके अंदर जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, give a parallelogram A B C D. हमें क्या दे रखा है, एक Parallelogram दे रखा है जिसका नाम दे रखा है A B C D. Complete each statement along with the definition और प्रॉपर्टी यूज्ड। तो हमने ये प्रॉपर्टी जो you discuss की है ये इसलिए डिस्कस की है क्योंकि ये सारी की सारी इसके अंदर यूज होंगी अब। तो अब यहाँ पे हमने क्या किया, हमने पहले यहाँ पे एक Parallelogram बना लिया और उसका नेम रख दिया ए बी सी और डी, और वो Parallelogram में साथ में डायगोनल भी दिखा रखे हैं उन्होंने, तो हमने यहाँ पे डायगोनल दिखा दिया और जहाँ पे ये टच करेंगे एक दूसरे को कट करेंगे वहाँ पे हमने ओ रख दिया, ठीक है, नेम। तो अब हमें यहाँ पे जो कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दे रखे हैं, जैसे यहाँ पे दे रखा है A D is equal to fill in the blanks. फिर हमें सेकंड जो पार्ट दे रखा है उसके अंदर हमें दिया हुआ है D C B is equal to fill in the blanks. Third जो पार्ट है हमारा यहाँ पे वो है D C equal fill in the blanks. ऐसे ही हमारे पास है जो एंगल है D A B plus angle C D A equal fill in the blanks. तो हमें क्या करना है, ये जो इसके चार पार्ट हैं, ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, तो इसके चारों क्वेश्चन के जो ये हैं ये सोल्व करने हैं हमें। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले दिया हुआ है हमें कि ए डी है जो वो इक्वल बतानी है किस साइड के इक्वल है। तो यहाँ पे ए डी कौन सी है, ये वाली है, तो ये किसके इक्वल होगी, जो इसकी अपोजिट साइड है उसके इक्वल होगी। किस प्रॉपर्टी से, जिस हमने क्या पढ़ा था, opposite side of parallelogram are equal, ये हमारी सेकंड प्रॉपर्टी थी, ठीक है। तो सेकंड प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं। तो ए डी यहाँ पे बी सी के इक्वल होगी, जो हमने यहाँ लिख भी रखी है, देखो आप, ठीक है। तो यहाँ पे ए डी हमारी किसके इक्वल आएगी, बी सी के। और यहाँ पे हम रीज़न लिखेंगे बिकॉज, यहाँ पे क्या रीज़न लिखेंगे हम कि opposite side, opposite side of parallelogram are equal, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट पार्ट। तो अगर आपको ये प्रॉपर्टीज़ याद हैं तो ही आप ये कर सकते हो, तो इसलिए पहले आपको ये प्रॉपर्टीज़ याद करनी पड़ेगी, और जो हमने लास्ट वीडियो में बिल्कुल डीपली डिस्कस की थी। तो अगर आपको बिल्कुल अच्छे से ये डिस्कस डिस्कशन देखना है तो आप मेरी वो वीडियो विजिट कर सकते हो। अब हमारे पास सेकंड है, जो सेकंड में हमें दिया हुआ है यहाँ पे एक एग्जाम्पल जिसमें हमें है एंगल डी सी बी, ठीक है, एक एग्जाम्पल नहीं एंगल, ठीक है, तो वो क्या है डी सी बी। अब ये डी सी बी किसके इक्वल होगा, अभी मैं थोड़ी देर पहले ही बता के हटी हूँ कि अगर हम एंगल ए बोल रहे हैं तो इसका मतलब उसको डी ए बी भी बोल सकते हैं। अगर डी सी बी बोल रहे हैं तो इसका मतलब एंगल सी की बात कर रहे हैं वो, और जो एंगल सी है हमारा वो किसके इक्वल है, एंगल ए के, तो मीन्स एंगल डी ए बी के, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एंगल डी ए बी। अब उसके बाद हमारे पास क्या है यहाँ पे, तो हमारा एंगल डी सी बी यहाँ पे इक्वल हो गया एंगल डी ए बी के। अब जो हमारे पास थर्ड पार्ट है, और ये इसमें भी हम ऐसे ही कुछ ना कुछ रीज़न भी लिखेंगे पीछे, तो इसका रीज़न क्या होगा कि हमने क्या पढ़ा है कि जो हमारे अपोजिट एंगल होते हैं Quadrilateral के, मीन्स Parallelogram के, वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, और ये हमारी थर्ड प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो by third property which say us, जो हमें क्या कहती है कि जो अपोजिट एंगल होते हैं Parallelogram के वो इक्वल होते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमारा जो ये एंगल होगा वो क्या होगा, इक्वल होगा। अब उसके बाद जो हमारे पास साइड है वो है सी डी, सी डी या फिर डी सी। अब डी सी हमारी किसके इक्वल है, ए बी के इक्वल है। तो ये भी हमारी जो प्रॉपर्टी सेकंड है जिसमें हमें पता है कि opposite side of parallelogram are equal. तो यहाँ पे क्या होगा, जो सी डी है हमारी वो इक्वल होगी ए बी के। अब इसके बाद हमारे पास जो फोर्थ पार्ट है, फोर्थ पार्ट में हमें दिया हुआ है कि जो हमारा एंगल है डी ए बी, ये था एंगल डी ए बी, ठीक है, और प्लस में सी डी ए। अब C D A means D बीच में है, तो हम कौन से वाले एंगल की बात कर रहे हैं, इस एंगल की, ठीक है। तो एंगल ए की और एंगल डी की, एंगल ए ये है और एंगल डी ये है। अब इन दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद हमें क्या मिलेगा यहाँ पे 180 डिग्री। क्यों मिलेगा, क्योंकि हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है कि जो एडजेसेंट एंगल हैं हमारे Parallelogram के वो क्या होते हैं, सप्लीमेंट्री होते हैं। तो यहाँ पे हम रीज़न क्या लिखेंगे, adjacent angles of parallelogram are supplementary, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने कंप्लीट कर लिया। तो I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो अभी हम और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उनसे आपको और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए अब हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। तो सेकंड जो क्वेश्चन है हमारा वो है consider the following parallelogram, find the value of unknown x y and z. तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, हमारे पास कुछ Parallelogram दे रखे हैं और हमें वहाँ पे एंगल्स की वैल्यू निकालनी है इन प्रॉपर्टी को ही यूज़ करके। तो अब हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है वो लिख लेते हैं हम क्या है। तो जो सेकंड क्वेश्चन में फर्स्ट Parallelogram जो हमें गिवन है यहाँ पे वो कुछ ऐसा दे रखा है।
ऐसे, ठीक है। ये दे रखा है हमें Parallelogram. अब इसके अंदर जो हमें एंगल दिए हुए हैं ये हैं हमारे पास, जो ये एंगल है ये एंगल दे रखा है हमें हंड्रेड डिग्री का, ये एंगल इन्होंने एक्स दिया हुआ है, ये वाई और ये जेड। और जो इस जो Parallelogram है, Parallelogram का जो नाम है वो ए बी सी और डी ही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, जो एंगल हैं वो निकालने पड़ेंगे प्रॉपर्टी यूज़ करके। तो देखिए अब ध्यान से देखिए, अगर आपको फर्स्ट क्वेश्चन नहीं भी समझ में आया तो वो भी समझ में आ जाएगा सेकंड क्वेश्चन की हेल्प से। तो यहाँ पे क्या है, अब जो हमारा बी एंगल है इसको एंगल बी भी बोल सकते हैं और क्या बोल सकते हैं ए बी सी या फिर सी बी ए, ठीक है। तो एंगल बी ही हमारा एंगल सी बी ए है और एंगल बी ही हमारा एंगल ए बी सी है, मीन्स जो बीच में आएगा वही हमारा एंगल होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें जो एंगल सी बी ए बोल लो या ए बी सी बोल लो या फिर एंगल बी बोल लो, वो हमें हंड्रेड डिग्री दिया हुआ है। तो यहाँ पे अगर हम एक्स वैल्यू निकाल लें तो क्या कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, तो यहाँ पे लगेगी हमारी ये property adjacent angles of parallelogram are supplementary. तो एडजेसेंट एंगल मीन्स जो एक दूसरे के नज़दीक है, जैसे इसके नज़दीक ये है, इसके नज़दीक ये है, ठीक है। और दूसरी किसके हैं, Parallelogram के, Parallelogram हमें दे ही रखा है। सप्लीमेंट्री मीन्स उनका जो टोटल सम होगा वो 180 डिग्री होगा, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पे रखें वैल्यूज़ तो क्या होगा कि अगर हम यहाँ पे पहले वैल्यू रख देते हैं, यहाँ इन दोनों का सम, इसका सम और इसका सम 180 डिग्री होगा। तो यहाँ पे हमने रख दिया कि angle B plus angle C is equal to 180 degree by the property adjacent angles of parallelogram are supplementary. तो अब यहाँ पे हम एंगल बी की वैल्यू रख देंगे। एंगल बी की वैल्यू है हमारी 100 डिग्री और यहाँ पे एंगल सी 180 डिग्री। तो जब ये 100 जाएगा तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो हमें यहाँ पे मिलेगा माइनस करने के बाद, तो यहाँ पे एंगल सी हमारा कितना आएगा 180 माइनस हंड्रेड एट्टी डिग्री। तो यहाँ पे ये एंगल की वैल्यू कितनी आई हमारी 80 डिग्री आई, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं, या तो अब दोबारा फिर आप यहाँ पे adjacent angle of parallelogram supplementary लगा लो, तो ये वाला एंगल भी पता लग जाएगा हमें ऐसे ही करके 80 डिग्री। या फिर एक और प्रॉपर्टी है हमारे पास, ये तो एक प्रॉपर्टी की हेल्प से कर दिया हमने, जो सेकंड प्रॉपर्टी वो है कि अपोजिट एंगल हमारे क्या होते हैं इक्वल। ये हमारी थर्ड प्रॉपर्टी है जो हमने लास्ट में पढ़े थे ना, उनमें से थर्ड प्रॉपर्टी थी ये। तो अब यहाँ पे जो, जो सेकंड हम एंगल निकालेंगे तो वो हम इसी प्रॉपर्टी की हेल्प से निकालेंगे कि जो अपोजिट एंगल होते हैं हमारे Parallelogram के वो इक्वल होते हैं। इक्वल हैं तो इसका मतलब ए हमारा जो एंगल है वो इक्वल है किसके, सी के। तो एंगल ए अगर इक्वल है सी के तो एंगल ए तो सी तो हमारा 80 डिग्री आया है, तो एंगल ए भी हमारा 80 डिग्री होगा by the property of sum of sorry opposite angle of a parallelogram are equal. फिर हमारे पास जो थर्ड एंगल है वो है वाई। यहाँ से हमें क्या मिल गया, जो एक्स थी, एक्स था हमारा वो 80 डिग्री था, एक्स की वैल्यू कितनी आई, 80 डिग्री आई, एंगल सी ही हमारा एक्स दे रखा था ना, ठीक है। और जो हमारा एंगल ए है जो जेड दे रखा है वो हमारा आया यहाँ पे 80 डिग्री। तो अब हमारा जो एंगल वाई है वो जो डी के इक्वल है वो कितना आएगा, अगर हम प्रॉपर्टी ऑफ अपोजिट एंगल की लगाएं कि अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं तो भी 100 डिग्री आ रहा है, ठीक है, उस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग। और अगर हम लगाएं कि जो एडजेसेंट एंगल होते हैं वो इक्वल सप्लीमेंट्री होते हैं तो 80 ये है और वाई ये है, तो इसकी हेल्प से भी निकाल के हम इसको देख सकते हैं। तो करना आपको एक ही एग्जाम प्रॉपर्टी से है, चाहे आप किसी से भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, वाई, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रही हूँ, वाई प्लस एक्स इक्वल होगा हमारा 180 डिग्री के, और एक्स की वैल्यू हम निकाल चुके हैं 80 डिग्री है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम 80 को इसमें से माइनस कर देंगे तो 180 डिग्री माइनस 80 करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, 100 डिग्री। तो यहाँ से भी 100 डिग्री आ रहा था और यहाँ से भी 100 डिग्री आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ सिर्फ प्रॉपर्टी का फ़र्क है, यहाँ प्रॉपर्टी लगाई हमने अपोजिट एंगल आर इक्वल वाली, और यहाँ पे लगाई हमने कि adjacent angles of parallelogram are supplementary, ठीक है, कि जो हमारे एडजेसेंट जुड़े हुए जो एंगल होते हैं पास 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 वाले, उनका जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो ये था हमारा जो फर्स्ट पार्ट था जो सेकंड क्वेश्चन का। अब इसके बाद हमारे पास है यहाँ पे जो सेकंड पार्ट है वो है हमारे पास, हमने जो पैरेललोग्राम यहाँ पे गिवन है हमें वो ऐसे दे रखी है, ठीक है, ये दिख रही है ना आपको यहाँ पे कि हमें कैसी पैरेललोग्राम है ये दे रखी है, और जो वर्टिकल है हमारी यहाँ पे, और यहाँ पे जो एंगल दिया हुआ है ये है जेड, और ये है हमारा एक्सटीरियर एंगल, और एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी हमने 3.2 एक्सरसाइज में पढ़ी थी, उसके लिए भी आप हमारी मेरी वीडियोस को जो प्ले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist है उसको विजिट करके देख सकते हो, वहाँ पे आपको तीन वीडियो मिलेंगी अंडरस्टैंडिंग द Quadrilateral से रिलेटेड, आप वो तीनों वीडियोस देख सकते हो, जिससे आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है Quadrilateral को लेके, जो बेस है इससे रिलेटेड, वो सारा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारे पास है जो ये एंगल दिया हुआ है, हम पहले तो नाम रख देते हैं इसका ए बी सी डी, और इसको दे दिया हमने नाम ई, ठीक है। तो अब इसके जो एंगल गिवन है वो दे देते हैं, ये 50 दे रखा है इन्होंने इस एंगल को और इस एंगल को, इसको एक्स दे रखा है और इसको वाई दे रखा है। तो यहाँ पे भी हमें एक्स वाई और जेड की वैल्यू निकालनी है। तो वही दो प्रॉपर्टीज़ मोस्टली यूज़ होती हैं इसके अंदर। तो क्या होगा, पहले अगर ये 50 डिग्री है तो ये एंगल भी कितना होगा, 50 degree. Angle D equal to angle B by the property of opposite angle of the parallelogram are equal. तो उस प्रॉपर्टी को लगा के हमारे दोनों एंगल क्या होंगे, इक्वल आएंगे। तो यहाँ पे एंगल डी तो हमारा 50 डिग्री दे रखा है, तो एंगल बी हमारा कितना हो गया, 50 डिग्री। तो एंगल बी की वैल्यू तो हमें पता लग गई, लेकिन निकालनी हमें जेड की है। तो अब हमें ये पता है कि जो स्ट्रेट लाइन पे जो एंगल बने होते हैं वो 180 डिग्री के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि straight line angles are 180 degree, ठीक है। Straight line angles sum are 180 degree, तो उनका जो सम होगा वो 180 डिग्री होगा। तो angle B plus angle Z हमारा 180 डिग्री आना चाहिए। तो यहाँ से क्या होगा, जो एंगल बी है प्लस एंगल जेड है वो कितना आएगा, 180 डिग्री। तो यहाँ से जब हम बी की वैल्यू रख देते हैं 50 है, तो यहाँ पे क्या आएगा, 50 plus angle Z is equal to 180 degree. तो ये 50 उधर जाएगा और माइनस हो जाएगा इसमें से, तो यहाँ से हमें जो जेड की वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी हमारी 130 डिग्री। अब जेड की वैल्यू हमें पता लग गई कि ये कितनी है हमारी 130 है। अब हमें ये भी पता है जब ये 130 है और ये हमारा 50 डिग्री है, तो अब हमें क्या पता है कि एक प्रॉपर्टी ये भी है हमारी Parallelogram की कि जो एडजेसेंट एंगल है, जो नज़दीक वाले एंगल होते हैं उनका जो सम होता है वो भी 180 डिग्री होता है। अगर ये 50 है तो ये भी कितना होगा, 130 होगा। तो इसका मतलब ये भी कितना हो गया हमारा 130 डिग्री। अब जो 130 डिग्री आ गया ये, अब इसके अपोजिट एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे जो वाई की वैल्यू आएगी वो भी क्या आएगी, 130 डिग्री, ठीक है। तो बहुत आसान से क्वेश्चन है, बस आपको प्रॉपर्टीज़ पता होनी चाहिए। प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से आप कोई भी क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं, चाहे कितना भी कॉम्प्लिकेटेड हो या फिर कितना भी ईजी हो हमारे पास, ठीक है। तो अब हम जो हमारा थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट सोल्व कर लेते हैं। थर्ड पार्ट में हमें दिया हुआ है यहाँ पे एक, ये भी एक Parallelogram ही है, देखने में मे भी आपको ना लग रहा हो, लेकिन जब बन जाएगा तब लगेगा कि हाँ ये हमारा Parallelogram है। और जिसके अंदर हमें कुछ एंगल्स दिए हुए हैं, ये ऐसे हैं हमारी लाइन, जैसे ये इसके Parallel है और ये इसके Parallel है, ठीक है। और यहाँ पे जो हमारे डायगोनल गिवन है, एक डायगोनल ऐसे गिवन है, एक डायगोनल ऐसे गिवन है। जो इन डायगोनल के यहाँ पे एंगल है, ये एंगल दे रखा है इन्होंने 90 डिग्री का, और जो ये एंगल है ये एंगल हमें निकालना है। और जो ये एंगल है ये है हमारा वाई, और ये एंगल इन्होंने दे रखा है हमें 30 डिग्री, ठीक है। और जो ये वाला एंगल है ये हमें दे रखा है जेड, ठीक है। ये यहाँ पे एंगल है जो हमारा, ये एंगल हमें दिया हुआ है जेड, ठीक है। तो अब हमें ये भी निकालना है ए बी सी और डी। तो अब पहले हम एक्स की वैल्यू सोल्व कर लेते हैं। एक्स की वैल्यू कैसे आएगी यहाँ पे अगर देखा जाए तो, जब ये एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो अब ये एंगल अगर 90 डिग्री का है तो ये एंगल भी कितना होगा, 90 डिग्री का, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन पे बने एंगल है ना, ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो ये 90 है तो ये भी 90, क्योंकि दोनों का सम कितना होना चाहिए, 180 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, ये हमारा ओ है, ठीक है। तो जो हमारा डी ओ ए एंगल है, क्या लिखेंगे, angle D O A plus angle B O A angle B O A equal to 180 degree because straight line angle, ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन पे बने हुए एंगल है ना, तो इसलिए इनका सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। अब यहाँ पे अगर हम डी ओ ए की वैल्यू पुट कर देते हैं, डी ओ ए की वैल्यू 90 डिग्री है, तो यहाँ पे हमने 90 degree plus angle B O A equal to 180 degree लिख दिया। अब ये 90 उधर जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे आएगा angle B O A, 180 में से 90 गए तो 90 ही बचेगा, ठीक है। और फिर उसके बाद है हमारे पास यहाँ पे, अब ये 90 है तो ये भी अगर यहाँ से ये वाली लाइन हम कंसीडर करें तो ये भी तो एक स्ट्रेट लाइन है, तो इनका दोनों का सम भी हमारा 180 होना चाहिए। तो ये एंगल कितना आएगा, 90 आएगा ये भी, ठीक है। तो यहाँ से ये भी कितना बन गया, जो एंगल हमारा सी ओ बी है, जो हम एक्स के इक्वल हमें दिया हुआ है, वो भी हमारा कितना डिग्री का एंगल होगा, 90 डिग्री का एंगल होगा, ठीक है। अब इसके बाद जो हमारे पास है नेक्स्ट, नेक्स्ट हमें दिया हुआ है यहाँ पे कि जो हमारी जो एक्स तो हमें पता लग गया, अब हमें वाई निकालना है। तो वाई हमारा यहाँ से क्या आएगा, वाई को जो निकालने का यहाँ पे तरीका है हमारा वो ये है कि जैसे अब ये तो हमें पता लग गया ये 90 है और ये 30 है, और ये यहाँ पे अगर आपको दिख रही है ना, ये हमारे पास एक ट्रायंगल बन गई है। अगर मैं अलग से इसको ड्रॉ करूँ तो ये हमारी ऐसी एक ट्रायंगल बन चुकी है अब, ठीक है, ऐसे वाली, जहाँ पे ये बी है, ये ओ है और ये सी है। मैंने ये वाली जो ट्रायंगल है ये बाहर निकाल दी, ठीक है। अब ये जो एंगल है ये हमारा 90 डिग्री है, ये एंगल हमारा 30 डिग्री है, ये एंगल हमें निकालना है। तो अब यहाँ पे लगेगा हमारा ट्रायंगल रूल। ट्रायंगल रूल क्या बोलता है कि ट्रायंगल के सभी एंगल्स का सम कितना होता है, वन, 180 डिग्री। तो ट्रायंगल रूल क्या कहता है, sum of all angle are 180 degree. तो यहाँ पे तीन एंगल हैं हमारे पास, angle O, angle B, angle C. तो angle A, angle C plus angle O plus angle B is equal to 180 degree. अब एंगल सी की वैल्यू तो हमें वाई दे रखी है, इसकी तो निकालनी है, और एंगल ओ हमारा 90 डिग्री है, और जो एंगल बी है वो 30 डिग्री दे रखा है। तो 90 प्लस 30 120, तो हम लिख सकते हैं y प्लस 120 डिग्री, और इक्वल में किसके है ये 180 डिग्री के। अब ये 120 अगर उधर जाएगा तो माइनस होगा, माइनस करने के बाद हमारे पास क्या आएगा, 180 डिग्री माइनस 120 डिग्री, तो ये आया हमारे, हमारा 60 डिग्री, ठीक है। अब इसके बाद जो हमारे पास है वो है, हमने x निकाल लिया, y निकाल लिया, अब बारी है z की, जो ये वाला एंगल है हमारा, ठीक है। अब इसको कैसे हम निकालेंगे, ये यहाँ पे भी हम प्रॉपर्टी लगा सकते हैं कि अगर हमारी दो Parallel लाइन है उनको कट करती हुई एक लाइन जा रही है तो ये एंगल किस एंगल के इक्वल होगा, इस एंगल के इक्वल होगा, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे कि जो हमारा एंगल z है वो इक्वल है सिक्सटी डिग्री के। क्यों? क्योंकि ये अल्टरनेटिव एंगल है, ठीक है। क्या लिखेंगे? क्योंकि ये अल्टरनेटिव एंगल है, क्योंकि हमारे पास ये दो लाइन है, इस दो लाइन से एक ऐसे कल भी मैंने प्रॉपर्टी बताई थी कि दो लाइन Parallel हैं, उसमें से अगर एक लाइन ऐसे क्रॉस करके जाएगी तो जो ये वाला एंगल होगा और ये एंगल होगा ये दोनों इक्वल होंगे, ठीक है, क्योंकि ये अल्टरनेटिव एंगल होते हैं Parallel लाइंस के, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसी प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो हमारा z है वो इक्वल आया है y के, तो इसलिए हमारा y सिक्सटी डिग्री आया था, तो ये भी हमारा सिक्सटी डिग्री होगा, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट जो हमें यहाँ पे स्ट्रक्चर दे रखी है वो देख लेते हैं हम। तो जो फोर्थ फिगर है हमारा, फोर्थ जो पार्ट है इसका, तो वो कैसे सोल्व करेंगे हम। यहाँ पे ये हमें दे रखा है Parallelogram ऐसे, ठीक है, और ये थोड़ी सी एक्सटेंड कर रखी है इसकी ये साइड, और ये एंगल हमें दिया हुआ है इन्होंने z, ठीक है। और जो हमें बाकी एंगल्स दे रखे हैं वो दे रखे हैं, ये एंगल हमें y दिया हुआ है, ये x दिया हुआ है, और ये हमें 80 डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमें x, y और z की वैल्यू निकालनी है, तो ऑलमोस्ट सेम ही है ये हमारे सेकंड जो हमने क्वेश्चन किया था उसके, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसको नाम देंगे ए बी सी डी और इसको ई। जो हमारा एंगल बी है वो इक्वल है हमारे एंगल डी के by the property of opposite angle are equal of parallelogram, क्योंकि अपोजिट एंगल है तो इसलिए इक्वल है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग ये तो इक्वल हो गया, तो हमारा जो वाई एंगल है वो किसके इक्वल आया, 80 डिग्री के। ये तो हमारा फर्स्ट सोल्व हो गया। अब सेकंड जो पार्ट है इसका, सेकंड पार्ट के अकॉर्डिंग हमारा यहाँ से क्या बनता है, अब यहाँ पे देखो आप, ये हमने सोल्व कर लिया, अब ये और ये एंगल क्या होंगे, एडजेसेंट हैं दोनों एक दूसरे के, तो एक दूसरे के एडजेसेंट एंगल क्या होते हैं, सप्लीमेंट्री होते हैं, इन दोनों का सम क्या होगा, 180 डिग्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरी प्रॉपर्टी के according angle x is equal to plus 80 degree equal to 180 degree, क्योंकि जो एडजेसेंट एंगल है ये, ठीक है, और एडजेसेंट एंगल जो हमारे Parallelogram के होते हैं वो 180 डिग्री उनका सम होता है, ठीक है। तो यहाँ से अब हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो 80 को उधर लेके जाना पड़ेगा, 80 को उसमें से माइनस करेंगे तो यहाँ पे हमारी x की वैल्यू क्या आएगी, 180 माइनस एट्टी डिग्री। तो यहाँ पे हमारा कितना आया, 180 में से 80 माइनस किया तो हमने कितना बच गया, यहाँ पे 100 बच गया। तो x की वैल्यू ये आ गई, y की वैल्यू ये आई। अब हमारे पास है z, अब z को कैसे सोल्व करेंगे। अब जैसे अब ये वाला एंगल जो हमारा 100 डिग्री आया है, ठीक है, और ये हमारा 80 डिग्री है, अब ये 100 है तो ये एंगल भी कितना होगा, 100 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि अपोजिट एंगल है, ठीक है, और अपोजिट एंगल Parallelogram के इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा कि जो एंगल ए है वो इक्वल है एंगल सी के। अब एंगल ए एंगल सी के इक्वल तो है, तो वो कितना आ गया, 100 डिग्री आ गया, ठीक है। लेकिन हमें तो जेड निकालना है, तो जेड में हमारी क्या प्रॉपर्टी लगेगी कि स्ट्रेट लाइन पे बने एंगल, ठीक है, स्ट्रेट लाइन पे बना हुआ है ना ये एंगल, तो स्ट्रेट लाइन पे एंगल बना हुआ है तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, ये हमारा 80 डिग्री का आएगा, क्योंकि 100 प्लस एट्टी कितना होगा, वन वन एट्टी होगा ना, ठीक है। तो हमें 180 ही सम चाहिए, तो यहाँ पे 80 डिग्री आएगा। या फिर दूसरी हम प्रॉपर्टी ये लगा सकते हैं कि दो Parallel साइड के जब हम क्या करते हैं, एक Parallel लाइन ड्रॉ करते हैं तो उनके जो ये एंगल होते हैं ये भी इक्वल आते हैं, ठीक है। लेकिन ये अलग प्रॉपर्टी हो जाएगी, लेकिन हमें parallelogram से रिलेटेड हमें प्रॉपर्टी यूज़ करनी है ना, तो यहाँ पे ये एंगल इसके इक्वल है। अब ये कितना हो गया 100 डिग्री, तो अब इसका और इसका सम कितना होगा 180 डिग्री। क्यों होगा इसका और इसका सम 180 डिग्री, क्योंकि ये क्या है, ये सप्लीमेंट्री एंगल है, ये एक स्ट्रेट लाइन पे बने हुए एंगल हैं, ठीक है। तो angle C plus angle E equal to 180 degree, और एंगल ई ही हमारा जेड है यहाँ पे, और एंगल सी की वैल्यू हमारी 100 डिग्री है और ये इक्वल है 180 डिग्री के। जब इसको उसमें से माइनस करेंगे तो यहाँ पे एंगल जेड की वैल्यू आएगी हमारी 180 minus hundred degree is equal to 80 degree. तो ऐसे करके हम ये सारी वैल्यूज़ कैलकुलेट कर सकते हैं। अब जो हमारा फिफ्थ पार्ट है वो है, ये क्वेश्चन आपको खुद ट्राई करना है। अब फिगर देख लो आप, यहाँ पे हमें यहाँ पे फिगर दिया हुआ है यहाँ पे ऐसे, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि कौन से एंगल की क्या वैल्यू आएगी हमारी यहाँ पे। तो अब यहाँ पे हमारे पास है वाई, यहाँ पे एक हमने डायगोनल ड्रॉ कर रखा है और इसकी वैल्यू है हमारी गिवन एक्स, मीन्स ये कैलकुलेट करनी है, और ये एंगल है 40 डिग्री का, और ये एंगल है हमारा एक्स, और ये वाला जो एंगल है ये है 112 डिग्री, ठीक है। तो अब इसको भी आप नेम दे दे के और इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। हिंट दे देती हूँ आपको, जैसे ये hundred one hundred twelve degree है तो ये भी 112 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि अपोजिट एंगल है, और जब ये 112 डिग्री है तो इन इसका और इसका सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो यहाँ 40 plus x plus 112 equal आएगा 180 डिग्री के। चलिए मैं आपको करवा ही देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो फर्स्ट ये हम नेम कर लेते हैं पहले इसको ए बी सी और डी। जो एंगल बी है वो इक्वल है एंगल डी के, क्योंकि ये क्या है, अपोजिट एंगल है, और अपोजिट एंगल हमेशा क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, जो एंगल हमारा वाई है वो इक्वल आ गया 112 डिग्री के। अब उसके बाद है जो हमारे ये एडजेसेंट एंगल हैं, इनका जो सम होता है वो हमारा कितना होता है, 180 डिग्री का। तो एडजेसेंट एंगल आर सप्लीमेंट्री, तो वो प्रॉपर्टी लगा के हमने क्या लिख दिया, 40 plus x plus 112 equal to 180 degree, ठीक है। तो अब इसमें 40 जब इसमें ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 152 आएगा। तो यहाँ पे आएगा angle x plus 152 is equal to 180 degree. तो जब 152 में से 180 में से 152 माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा हमारे पास, जब इसमें से इसको हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारे पास यहाँ पे आएगा 28 डिग्री, ठीक है। तो हमारी x की वैल्यू क्या आई, 28 डिग्री। अब उसके बाद हमारे पास अब यहाँ पे दो एंगल हमारे निकल चुके हैं, अब हमारा एक एंगल रहता है वो है हमारा z, ठीक है। तो ये, ये है हमारा यहाँ पे जेड, ये जेड ही आया है हमारा, ठीक है। क्या है ये हमारा जेड की वैल्यू ही आई है जो हमने अभी निकाली है, ठीक है। तो ये जेड था हमारा, ना कि एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे जेड है, तो जेड की वैल्यू हमारी कितनी आई 28 डिग्री, और वाई की वैल्यू कितनी आई 112 डिग्री। अब हम निकालेंगे एक्स की वैल्यू, तो एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आएगी, वो भी हमारी 28 डिग्री आएगी। क्यों आएगी, क्योंकि अल्टरनेटिव एंगल है, जैसे एक ये हमारी Parallel लाइन, एक ये Parallel लाइन, इसमें से एक स्लैंट लाइन जा रही है, एक तिरछी लाइन जा रही है, तो इसके जो अल्टरनेटिव एंगल होंगे वो इक्वल होंगे, तो जेड हमारा इक्वल होगा एक्स के, तो इसलिए हमारा यहाँ जेड किसके इक्वल आया, एक्स के। तो जेड की वैल्यू कितनी थी 28, तो हमने एक्स की वैल्यू कितनी रख दी 28, ठीक है। तो ये था हमारा जो सेकंड क्वेश्चन था, जिसके अंदर हमने हर एक फिगर की वो कैलकुलेट कर ली, जो एंगल थे वो कैलकुलेट किए हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमारे पास है थर्ड क्वेश्चन। तो थर्ड क्वेश्चन में हमारे पास क्या गिवन है वो देख लेते हैं अब हम। तो थर्ड क्वेश्चन है हमारा, थर्ड क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है can a quadrilateral A B C D be a parallelogram if the angle B D plus B is equal to 180 degree. तो अब हमें ये पता करना है कि यहाँ पे एक Quadrilateral दे रखा है कोई भी ए बी सी डी, ये पता करना है कि क्या वो parallelogram है या नहीं। तो parallelogram के लिए हमने जो जो उसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ी हैं तो वो सारी प्रॉपर्टीज़ ओबे होनी चाहिए। तो यहाँ पे एक parallelogram दे रखा है, मान लिया किसी भी फॉर्म में है, हमें नहीं पता उसकी स्ट्रक्चर कैसी है। तो इन्होंने दिया angle D plus angle B equal to 180 degree, ये हमारा थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो जो फर्स्ट पार्ट है वो ये दे रखा है, जो सेकंड पार्ट है इसका, सेकंड पार्ट में हमें दिया हुआ है कि ए बी इक्वल है हमारा डी सी के, और वो इक्वल है 8 सेंटीमीटर के। जो A B equal D C है वो 8 सेंटीमीटर है, और जो हमारी यहाँ पे और क्या दे रखा है ए डी दे रखा है वो है हमारा 4 सेंटीमीटर, और जो बी सी है वो है हमारा 4.4 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे जब हमारे पास क्या है, ये हमें प्रॉपर्टीज़ पता है कि कितनी प्रॉपर्टी हमारे पास होनी चाहिए, ठीक है। तो उन सभी की प्रॉपर्टी की हेल्प से ही हम डिसाइड करेंगे ना कि हमारा ये Quadrilateral पॉसिबल है या नहीं। तो यहाँ पे A is equal to 70 degree, third जो प्रॉप दे रखी है इन्होंने, और जो सी है वो दे रखा है हमें 65 डिग्री। तो अब अगर हम पहले ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे एक रफ सी हमारे पास मान लो एक parallelogram है, Quadrilateral है कोई, हमें नहीं पता कि ये parallelogram है या नहीं, कि इसकी ये साइड हमारी इसके बराबर है या नहीं। तो अब हम इसकी प्रॉपर्टी मैच करके देखते हैं कि हमारी प्रॉपर्टी जो parallelogram है उसके साथ मैच होती है या नहीं। अब इन्होंने angle D plus angle B दिया है और उनका जो सम है वो दे रखा है इन्होंने 180 डिग्री। तो ये तो हो सकता है मे बी ये इन्होंने जो नेमिंग दे रखी हो वो ऐसे दे रखी हो कि ये क्या है, जो हमारा डी और बी एंगल है वो एक दूसरे के एडजेसेंट में आ रखे हो, दो एंगल्स का सम तो 180 हो सकता है ना parallelogram का, कौन से एंगल का, जो एडजेसेंट एंगल होते हैं, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी तो कुछ हद तक फॉलो होती है, लेकिन ये अकेली प्रॉपर्टी सफिशिएंट नहीं है ना। हमें तो क्या चाहिए, हमें तो पाँच छः प्रॉपर्टी जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी वो सारी यहाँ पे फुलफिल चाहिए। तो कुछ और भी कंडीशन है हमारे पास यहाँ पे, क्या क्या ये इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग हम बोल सकते हैं कि हाँ ये क्या हो सकता है, yes it can be a parallelogram. क्यों? Because जो हम हमने पढ़ा था कि एंगल की जो प्रॉपर्टी थी कि अपोजिट जो एडजेसेंट एंगल थे, adjacent angle of a parallelogram are supplementary, ठीक है। सप्लीमेंट्री मीन्स 180 डिग्री उनका क्या आएगा, सम होगा, ठीक है। अब उसके अकॉर्डिंग ये तो हमारा सेटिस्फाई हो रहा है, लेकिन अब हम अगर इसकी सेकंड प्रो उस पे के बेस पे देखें तो यहाँ पे क्या है, ए बी है जो हमारी वो इक्वल है सी डी के, ये तो ठीक है, चलो इक्वल हो गई यहाँ पे, ठीक है। लेकिन क्या ये इक्वल होनी चाहिए यहाँ पे? नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्या है, ये एंगल है जो डी, ये इसके बिल्कुल यहाँ पे है, मीन्स इन्होंने लोकेशन चेंज की हुई है इसकी, ठीक है। ये ए बी और यहाँ पे सी है, तो अगर ए बी, ये ए बी ये इक्वल है किसके, सी डी के, तो ये भी चलो हम इन्होंने दिया हुआ है यहाँ पे जो हमारी ए बी है वो इक्वल है सी डी के, चलो हो सकती है ये भी मान लेते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि जो इसके डायगोनल होंगे वो इक्वल होते हैं। लेकिन आगे भी कुछ दिया हुआ है कि जो ए डी है वो तो हमारी चार सेंटीमीटर और जो हमारी बी सी है वो हमारी चार पॉइंट चार सेंटीमीटर, तो क्या ये पॉसिबल है? ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर ये चार सेंटीमीटर है तो ये भी चार सेंटीमीटर होनी चाहिए, क्योंकि हमने सेकंड प्रॉपर्टी पढ़ी है parallelogram की कि opposite sides क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो यहाँ से हमारी जो सेकंड हमारा पॉइंट है वो नेग्लेक्ट हो जाता है, वहाँ पर कहेंगे हम no it can not be a parallelogram, तो ये एक parallelogram नहीं हो सकता। फिर उसके बाद हमारे पास जो थर्ड है कि जो एंगल ए और एंगल सी है वो ये है। अब एंगल ए ये है हमारा, एंगल सी ये है। अब इन दोनों का सम 180 डिग्री आना चाहिए ना, अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो हमारा तो यहाँ से 135 आता है, तो यहाँ पे भी हमारी क्या है, ये प्रॉपर्टी डिसोबे हो रही है। तो इसका मतलब हम सिर्फ हमें एक प्रॉपर्टी ऐसी दे रखी है जिसकी हेल्प से हम बोल सकते हैं कि ये parallelogram है, अदरवाइज जो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमारी क्या हो रही हैं, डिसोबे हो रखी है यहाँ पे। अब उसके बाद हमारा आता है यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन। तो फिफ्थ क्वेश्चन में हमारे पास क्या दे रखा है इन्होंने, सॉरी फोर्थ क्वेश्चन, ठीक है। तो अब हम फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन में हमें दे रखा है draw a rough figure of quadrilateral that is not a parallelogram but has exactly two opposite angles of equal measure. अब क्या बोल रखा है इन्होंने कि हमें एक Quadrilateral ड्रॉ करना है, वो एक parallelogram नहीं है but two opposite angle of equal measure, जो उसके अपोजिट एंगल हैं वो क्या हैं, इक्वल हैं। तो ऐसा कोई diagram हमें प्लॉट करना है यहाँ पे। तो उसके लिए क्या होगा, हम ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है, तो ये बन गया यहाँ पे। ये एंगल, ये क्या है, Parallelogram तो है नहीं, ये पूरी तरह इसके इक्वल थोड़ी ना है, Parallel है बट इक्वल नहीं है, ये इसके Parallel है बट इक्वल नहीं है। तो जब इक्वल की प्रॉपर्टी शो नहीं कर रहा तो ये Parallelogram कहाँ से हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो ये एंगल है ये हमें इक्वल मान लिया हमने, ये ड्रॉ कर दिया हमने, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, जो ए बी सी डी है ये Quadrilateral है बट ये Parallelogram है नहीं। और यहाँ पे एग्जैक्टली जो इसके दो एंगल हैं, जैसे बी और हम नाम दे देते हैं यहाँ पे बी, इसको डी, ये ए, ये सी, तो बी और डी है जो यहाँ इक्वल एंगल हैं, ठीक है। बट यहाँ पे जो ए और सी है हमारा वो एंगल इक्वल नहीं है, तो इसलिए ये हमारा Parallelogram नहीं है, ठीक है। तो ये बिल्कुल छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो यहाँ पे नोट करने के हैं, जिनकी हेल्प से हम बोल सकते हैं कि कुछ प्रॉपर्टीज़ को ही यूज़ करके हम Parallelogram को Parallelogram बना सकते हैं और उसको डिसोबे भी करवा सकते हैं। तो अब हमारे पास जो नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन है उसके अंदर हमें दिया हुआ है the measure of two adjacent angle of a parallelogram are in the ratio. अब हमें ये पता है कि अगर हम एक Parallelogram लेते हैं, जैसे मान लो अब ये Parallelogram है, ठीक है, ये लाइन थोड़ी सी ऐसे कर देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो एडजेसेंट एंगल है, ये एंगल और ये एंगल, ये दोनों एंगल क्या होंगे, सप्लीमेंट्री होंगे, क्योंकि हमें पता है इन दोनों का सम क्या होगा 180 डिग्री। मान लिया हमने इसको x है और ये हमारा y है, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि इनकी जो दोनों की रेशो है x बाई वाई है वो हमारी थ्री रेशो टू है, ठीक है। ये इन्होंने थ्री रेशो टू की फॉर्म में दे रखी है। तो अब यहाँ पे find the measure of each of the angle of parallelogram, तो इसके हमें ये सारे एंगल्स कैलकुलेट करने हैं। तो यहाँ पे देखो, अब जब एक्स वाई की रेशो हमारी थ्री बाई टू है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसको उधर मल्टीप्लाई करवा सकते हैं, इसको उधर मल्टीप्लाई करवा सकते हैं कि जब हम क्या करें, क्रॉस मल्टीप्लाई करवा दो, तो यहाँ पे क्या होगा two x is equal to three y. जो हमारा ये एंगल है, जब इसका हम इसको टू से मल्टीप्लाई करवाते हैं तो हमें ये एंगल का ट्रिपल टाइम मतलब थ्री टाइम मिलता है हमें। तो इसको आगे हम कैसे सोल्व करेंगे, इसको सोल्व करने का जो बिल्कुल अच्छा तरीका है वो ये है कि हमें क्या करना है। अब हमारे पास टोटल कितना सम कितना हो, होता है इनका 180 डिग्री, तो मीन्स हमारा जो x प्लस वाई है वो इक्वल है 180 डिग्री के, क्योंकि एडजेसेंट एंगल है दोनों, ठीक है। तो एडजेसेंट एंगल की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग इनका दोनों का सम 180 डिग्री आ गया। अब हमें क्या दे रखी है कि ये रेशो में दी हुई है हमें ये बात, ठीक है। तो अगर ये रेशो में है तो यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो क्या आएगी x की वैल्यू, x को इधर ही रख दिया, y को उधर माइनस में ले गए, तो यहाँ पे ये आ गए, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, ये x की वैल्यू इसके अंदर सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा, Two into one eighty minus y is equal to three y, ठीक है। तो अब हम इसको सोल्व कर लेते हैं। तो टू अंदर जाके मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ थ्री सिक्सटी, ये minus two y is equal to three y. तो अब ये जो टू वाई है हमारा उधर जाएगा और इसमें जाके प्लस हो जाएगा क्योंकि इधर माइनस है, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा three sixty is equal to three y plus two y, और थ्री में टू वाई ऐड करेंगे तो ये आएगा फाइव वाई, और जो ये फाइव है हमारा ये इसके डिवाइड में चला जाएगा तो यहाँ से आएगा y is equal to three sixty degree by में फाइव, ठीक है। तो जब हम इसको काट देंगे तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, तो हमारा जो वाई एंगल है वो कितना आया, सेवेंटी टू डिग्री आया। लेकिन अब हमें यहाँ पे वैल्यू निकालनी है एक्स की भी, तो एक्स की वैल्यू अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम जो हमारी ये इक्वेशन है इसको हम नाम दे देते हैं स्टार इक्वेशन, ठीक है। तो इस स्टार इक्वेशन में हम क्या करेंगे, अब y की वैल्यू पुट कर देंगे। तो यहाँ पे y की वैल्यू अब हम पुट कर देते हैं। तो अब स्टार इक्वेशन क्या थी, two x is equal to three y. अब यहाँ पे टू एक्स, एक्स की वैल्यू तो अब हमें पता नहीं, लेकिन y की वैल्यू हमने निकाल ली, तो ये y की वैल्यू इसके अंदर रखेंगे तो यहाँ पे सेवेंटी टू आ जाएगा। अब इसकी मल्टीप्लाई करवा दो तो यहाँ पे क्या आएगा, x is equal to यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब ये टू इधर मल्टीप्लाई में तो उधर जाके डिवाइड में जाएगा, तो यहाँ पे आएगा two hundred sixteen by two, तो इज इक्वल टू एक्स. तो जब इसको काट देंगे तो थ्री टू वन जा टू, यहाँ पे जीरो, फिर टू एट जा सिक्सटीन। तो हमारी एक्स की जो वैल्यू यहाँ पे आई है वो कितनी आई है, x is equal to one hundred eight degree, ठीक है। तो ये एक्स की वैल्यू है और ये यहाँ पे हमारी वाई की वैल्यू है। तो I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा two adjacent angle of a parallelogram have equal measures, find the measure of each of the angle of parallelogram. अब हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, दो एडजेसेंट एंगल दे रखे हैं पैरेललोग्राम के जो इक्वल है मेजरमेंट में, ठीक है। तो हमें find measure of each angles of the parallelogram, तो उसके सारे एंगल्स की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। अब यहाँ पे तो हमारे ये एक्स और वाई एंगल आए हैं पहले, तो फिफ्थ क्वेश्चन भी अभी हमारा रहता है कि ये हमें उसमें पूछा था ईच एंगल, ईच मतलब सारे एंगल निकालने हैं। तो यहाँ पे एक्स और वाई तो आ गया, लेकिन ये वैल्यू तो निकाल ली नहीं हमने। तो यहाँ पे क्या होगा, जो एक्स है वो हमारा एंगल ए के इक्वल होगा, एंगल सी इक्वल है हमारा एंगल ए के, क्योंकि ये अपोजिट एंगल है और पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी बोलती है कि जो अपोजिट एंगल होते हैं वो इक्वल होते हैं। और ऐसे ही यहाँ से डी इक्वल होगा किसके, बी के। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि जो ए एंगल है वो इक्वल है सी के, और जो एंगल सी आया है हमारा वो आया है वन हंड्रेड एट डिग्री, और जो एंगल बी है हमारा वो इक्वल है एंगल डी के, और एंगल डी हमारा था वाई के इक्वल और वाई था हमारा सेवेंटी टू के इक्वल। तो यहाँ पे हमारा किसका आया सेवेंटी टू डिग्री के इक्वल। तो ये हम हमने क्या किया, चार के चार जो एंगल हैं वो हमने कैलकुलेट कर लिए। तो अब हम चलते हैं हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, ये फिफ्थ था हमारा। तो अब हम सिक्स क्वेश्चन के पास चलते हैं, उसमें भी हमें क्या करने हैं, एंगल्स निकालने हैं। बट इसमें जब लास्ट था, लास्ट में प्रॉपर्टी दे रखी थी हमें, क्या क्वेश्चन दे रखा था कि जो हमारे एंगल थे वो इस रेशो में दिए हुए थे, एडजेसेंट एंगल, ठीक है। मीन्स उनको दोनों को सम तो 180 डिग्री आ रहा था, ठीक है, और बट वो रेशो में दिए हुए थे। अब क्या दे रखा है, यही सम इक्वल दे रखे हैं, तो इक्वल दे रखे हैं तो इसको हम कैसे करेंगे अब वो देख लेते हैं। तो अब जो parallelogram है उसके जो एडजेसेंट एंगल हैं, पहले हम parallelogram ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा parallelogram हो गया। एडजेसेंट एंगल मीन्स ये और ये हमने नाम दे दिया ए बी और सी डी, ठीक है। तो ये इसको एक्स दे दिया, इसको वाई दे दिया। तो अब ये दोनों क्या हैं, इक्वल दे रखे हैं इन्होंने, एडजेसेंट एंगल इक्वल हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, x is equal to y। और इनका जो एडजेसेंट एंगल का अगर प्रॉपर्टी लगाएं तो क्या होता है कि इन दोनों का जो सम होता है वो कितना आएगा, हमारा 180 डिग्री आएगा प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे x की जगह हम y पुट कर देते हैं। तो हम यहाँ पे x की जगह अगर y पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, x तो है ही, x, x की जगह y रखना है तो यहाँ पे y रख दिया, और y की जगह y है ही है, और यहाँ पे 180 डिग्री हो गया। अब x y प्लस वाई, एक y दो, दो y, तो कितने हो गए two y equal to one eighty. जब इसको हम डिवाइड करेंगे तो y की वैल्यू कितनी आएगी, 90 डिग्री। तो अब ये 90 डिग्री है तो x के तो इसके इक्वल है, ये हमारी स्टार इक्वेशन है, तो स्टार इक्वेशन के अकॉर्डिंग जो हमारा x है वो इक्वल है y के, तो यहाँ पे हमारे दोनों एंगल कितने हो गए, 90 90 डिग्री के हो गए, ये भी 90 और ये भी 90। अब हमें यहाँ से एंगल ए और बी तो पता लग गया, लेकिन हमें एंगल सी और एंगल डी भी निकालना है। तो एंगल ए हमारा इक्वल है एंगल सी के, क्योंकि अपोजिट एंगल हैं जो parallelogram के वो इक्वल होते हैं, ठीक है। अगर ये इक्वल हैं तो इसका मतलब जो एंगल ए 90 डिग्री है तो एंगल सी भी हमारा कितना आएगा, 90 डिग्री आएगा। और ऐसे ही एंगल बी है जो वो इक्वल है एंगल डी के, वो भी यही सेम प्रॉपर्टी से, और तो एंगल जो डी आएगा वो भी हमारा कितना आएगा, 90 डिग्री के। तो इसका मतलब हमारे यहाँ चार के चार जो एंगल होंगे वो 90 90 डिग्री के आएंगे, ठीक है। तो ये था हमारा सिक्स क्वेश्चन कि जिसके अंदर हमें एडजेसेंट एंगल दे रखे थे इक्वल, और जो हमारा पहले वाला फिफ्थ क्वेश्चन था उसमें रेसो में दिए हुए थे, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हम बना भी सकते हैं, खुद भी बना के उनको सोल्व कर सकते हैं। तो आप ट्राई किया करो, जिससे आपका जो बेस है मैथ का वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। अब उससे आगे जो हमारे पास सेवन्थ क्वेश्चन है, सेवन्थ क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है यहाँ पे एडजेसेंट फिगर होप। यहाँ पे एक parallelogram दे रखा है, जैसे ये, जैसे हमने पहले भी बनाया था ऐसा एक फिगर जिसके अंदर हमारे पास वर्टिकल parallelogram था ऐसे कुछ, ठीक है। और ये साइड है जो इसकी एक्स्ट्रा ड्रॉ कर कर रखी है इन्होंने, एक्सटेंड कर रखी है, और इसको नेम दे रखा है इन्होंने होप, HOPE, ठीक है। अब ये जो एंगल है ये एंगल है एक्स, और यहाँ पे जब हम क्या करते हैं एक डायगोनल ड्रॉ करते हैं तो ये डायगोनल है हमारा वाई, और ये डायगोनल है हमारा जेड, और ये डायगोनल है हमारा 40 डिग्री। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एंगल है सॉरी ये, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे करना क्या है ये देख लेते हैं। Find the angle measures X Y Z, अब यहाँ पे भी एंगल कैलकुलेट करने हैं। State the property you use to find them, और साथ में जो जो प्रॉपर्टी हम यूज़ करेंगे उनके बारे में हमें बताना भी है कि हमने कौन सी प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज़ की है। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है हमारे पास, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हमारे सबसे पहले ये एंगल दिया हुआ है हमें, जिस जो ओ हम इसको नाम दे देते हैं यहाँ पे इस पॉइंट को टी, तो पी ओ टी जो एंगल है हमारा वो सेवेंटी डिग्री है, पी ओ टी जो एंगल है वो सेवेंटी डिग्री गिवन है, ठीक है। अब यहाँ पे एक एंगल है हमारा एच, ये वाला, ठीक है, ई एच पी, तो जो एंगल ई एच पी है वो दे रखा है हमें फोर्टी डिग्री। अब हमें निकालना कौन कौन सा है, एक तो एच ई पी निकालना है, एक वाई वाला निकालना है और एक जेड वाला निकालना है। तो अब ये देखो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, जो हमारे अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो हमारा एंगल वाई है वो इक्वल आएगा हमारा फोर्टी के। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारे पास क्या है, एंगल जो ये है ई एच पी, ये वाला एंगल जिसके बारे में मैं जहाँ पे पेन ड्रॉ कर रही हूँ, ठीक है, ये एंगल हमारा फोर्टी डिग्री है। तो ये एंगल इसका क्या है, अल्टरनेटिव एंगल है ना, वही दो लाइन है, दो लाइनों के बीच में एक स्लेंट लाइन है, तो उसके जो अल्टरनेटिव जो अपोजिट एंगल हैं वो क्या है, इक्वल है अल्टरनेटिव एंगल। तो यहाँ पे क्या होगा, ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि जो हमारा एंगल वाई है वो इक्वल है फोर्टी डिग्री के, क्योंकि जो हमारा एंगल वाई है वो क्या है, अल्टरनेटिव एंगल है किसका, एंगल ई एच पी का, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे अल्टरनेटिव, क्योंकि रीज़न भी बताना है ना यहाँ पे, तो हमें लिखना पड़ेगा यहाँ पे अल्टरनेटिव एंगल, इंटीरियर एंगल, ठीक है, alternative interior angle of angle E H P, angle E H P का अल्टरनेटिव एंगल है ये, ठीक है, इसलिए इक्वल है। तो अब हमने वाई तो निकाल दिया, अब हमारे पास क्या है यहाँ पे, एक्स और जेड है। तो अब हम इसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम इसकी वैल्यू देखें तो ये हमारी वैल्यू कितनी आई है यहाँ पे, ये आ गई हमारी फोर्टी डिग्री। लेकिन जो हमारा यहाँ पे एंगल पी है वो सेवेंटी डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि वो भी यहाँ पे भी यही सेम अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल वाली प्रॉपर्टी लग सकती है। जैसे ये लाइन है और एक लाइन ये है, इसको हम एक्स्ट्रा एक्सटेंड कर देते हैं, तो जो ये वाला एंगल है वो इस एंगल के क्या होगा, इक्वल होगा। ये भी तो अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि जो हमारा एंगल पी है, ठीक है, जो एंगल पी है वो इक्वल है सेवेंटी डिग्री के, क्योंकि वो भी अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल है, ठीक है। अब इसके बाद जो है हमारे पास अब ये तो हमें पता लग गया ये सेवेंटी डिग्री है और ये जो हमारा वाई था, अकेला छोटा पार्ट था जो, वो हमारा फोर्टी डिग्री। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जो इसका सम होगा वो भी टोटल कितना होगा, सेवेंटी डिग्री। क्यों? क्योंकि जब ये वाला एंगल पी एंगल जो हमारा सेवेंटी डिग्री है तो वो इक्वल है किसके, एंगल एच के। तो यहाँ पे लिखेंगे एंगल पी इक्वल है एंगल एच के, क्योंकि अपोजिट एंगल है पैरेललोग्राम का, अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, ठीक है। तो फिर अगर इक्वल है तो यहाँ पे जो एंगल एच होगा वो इक्वल होगा सेवेंटी डिग्री के। तो और यहाँ पे जो हमारा एच है वो तो दो पार्ट में डिवाइड है, एक फोर्टी में और एक जेड में। तो हम इसको लिख सकते हैं फोर्टी डिग्री प्लस जेड। तो अब हमें क्या करना है, जेड की वैल्यू निकालनी है, तो इसको इधर भेज देंगे, यहाँ से माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे आएगा seventy minus forty is equal to Z. तो सेवेंटी में से फोर्टी माइनस करेंगे तो थर्टी डिग्री। तो ये आ गया हमारा जेड की वैल्यू। जेड हो गया, वाई हो गया, अब रहता है हमारा सिर्फ एक्स। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो ये एंगल कितना का है, सेवेंटी डिग्री का। इस एंगल और इस एंगल का जो सम होगा वो कितना होगा, वन एट्टी डिग्री, क्योंकि हमें पता है एडजेसेंट एंगल आर सप्लीमेंट्री। तो यहाँ पे एडजेसेंट एंगल वाली प्रॉपर्टी लगा के हम क्या लिख सकते हैं, एडजेसेंट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री, ठीक है। जो एडजेसेंट एंगल है वो सप्लीमेंट्री होते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम, जो एंगल एच है प्लस एंगल ई वो इक्वल है हमारा एट वन एट्टी डिग्री के। और एंगल एच की वैल्यू हमने अभी निकाल ली कितनी, सेवेंटी, क्योंकि वो इसके अपोजिट थी, तो अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, तो इसलिए हमारा सेवेंटी आया था। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं एंगल एच की value seventy plus angle E equal to one eighty degree. तो अब यहाँ पे हमारा जब उधर जाएगा माइनस होगा तो ई की वैल्यू हमारी आएगी यहाँ से वन हंड्रेड टेन डिग्री। तो अब यहाँ पे हमारी जो एंगल ई है वही तो हमारा एक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू जो हमारी आई है वो कितनी आई, वन हंड्रेड टेन डिग्री। तो ये था ऐसे हमारा सेवन्थ क्वेश्चन। तो आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब उसके बाद हमारा हमारे पास है एट्थ क्वेश्चन। तो एट्थ क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है यहाँ पे the following figure gun and run are parallelogram. Guns और रन्स नाम के दो पैरेललोग्राम दिए हुए हैं। Find the x and y, हमें वहाँ पे एक्स और वाई कैलकुलेट करनी है और जो लेंथ गिवन है यहाँ पे वो हमें सेंटीमीटर में गिवन है। तो अब हम पहले वो ड्रॉ कर लेते हैं कि जो हमारे पास यहाँ पे इन्होंने फिगर दे रखे हैं। तो वो फिगर हैं हमारे, जैसे फर्स्ट है यहाँ पे देखिए ये है हमारा एक फिगर ऐसा कुछ दे रखा है इन्होंने बना के, और दूसरा है हमारा ऐसा, ठीक है। तो जो ये फिगर है इसकी जो नेम है गन्स, जी यू एन एस, और इसका है रन्स, आर यू एन एस, और इसकी जो यहाँ पे साइड दी हुई है, ये साइड दी हुई है थ्री वाई माइनस वन, और ये दी हुई है एट्टीन सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में है ये, ठीक है, ये इन्होंने दे भी रखा है, और ये ट्वेंटी सिक्स है और ये थ्री एक्स है। ऐसे ही यहाँ पे है ये जो डायगनल जो हमने ड्रॉ किए हैं, ठीक है, इन डायगनल की साइड दे रखी है, जैसे यहाँ पे ये ओ है तो जो यहाँ आर से लेके ओ तक की जो डिस्टेंस दे रखी है इन्होंने सिक्सटीन, और जो ओ से लेके एन तक की दे रखी है वो दे रखी है एक्स प्लस वाई, और जो यहाँ पे ओ से लेके यू तक की डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक की ये दे रखी है वाई प्लस सेवन, और जो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस है वो दे रखी है हमें ट्वेंटी। तो मीन्स ओ एस हमें दे रखी है यहाँ पे ट्वेंटी डिग्री नहीं सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पे हमारी ये sides हैं, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे sides ही कैलकुलेट करनी है। तो साइड है, हमें x और y की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। अगर हमें x और y की वैल्यू कैलकुलेट मिल गई तो हम सारी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब ये parallelogram है, तो parallelogram की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग ये साइड इसके बराबर है और ये साइड इसके बराबर है, इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, फ्रॉम, पहले हम बात करेंगे यहाँ पे फर्स्ट फिगर की जिसका नाम है गन्स, फ्रॉम गन्स parallelogram, ठीक है। तो अब इसमें क्या क्या दे रखा है हमें, जो हमारी जी you side है वो इक्वल है एस एन के by the property of parallelogram, ठीक है। वो प्रॉपर्टी आपको लिखनी पड़ेगी कि जो अपोजिट साइड होती हैं, जो Parallel साइड होती हैं, वो इक्वल होती हैं इसमें parallelogram में। तो अगर ये इक्वल है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, जो ये वाली चीज़ है इसके इक्वल रख देंगे, तो यहाँ पे आएगा three y minus one equal to twenty six. तो अगर इसको इक्वल रखेंगे तो यहाँ से y की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, ये वन माइनस में है उधर जाके प्लस में हो जाएगा, तो यहाँ पे आएगा three y is equal to twenty one plus one, तो ये कितना आ गया ट्वेंटी सेवन। और जब तीन को इसके डिवाइड में भेजेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, y is equal to twenty seven by three. तो ये जब इसको काटेंगे तो नाइन पे जाएगा, तो हमारी y की वैल्यू क्या आ गई, नाइन सेंटीमीटर आ गई। तो इसका मतलब यहाँ पे जब हम नाइन रखेंगे तो ये कितना आएगा, नाइन टू जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में से वन गया ट्वेंटी सिक्स, तो ये हमारी वैल्यू आ गई यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स, बराबर तो होगी, ट्वेंटी सिक्स ही होनी थी इसको तो, ठीक है। लेकिन हमें y की वैल्यू निकालनी थी, तो y की वैल्यू हमारी आ गई यहाँ से नाइन सेंटीमीटर। X और y की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ऐसे ही ये जो साइड है ये इसके इक्वल होगी, तो इसके जो सेकंड जो साइड है वो भी इक्वल होती है, तो जी एस इक्वल है यू एन के। अगर ये इक्वल है तो इसका मतलब थ्री एक्स इक्वल होगा यहाँ पे एट्टीन के, तो ये थ्री को इसके डिवाइड में भेज देंगे तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी एट्टीन बाई थ्री, तो थ्री सिक्स जा एट्टीन, तो सिक्स सेंटीमीटर आ गई, ठीक है। तो यहाँ से x की वैल्यू भी मिल गई हमें और y की वैल्यू भी मिल गई। अब हमें क्या करना है, अब ये तो फर्स्ट ग्राफ जो हमारा parallelogram था उसमें निकाल लिया हमने, अब हमें सेकंड parallelogram में भी निकालनी है ये। तो सेकंड parallelogram में हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे सेकंड parallelogram कौन सा है दे रखा है हमें, ये दे रखा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे भी जो हमारी हमें क्या इसमें दे रखी है हमें अंदर वाली वैल्यू। अब यहाँ पे ये तो साइड वाली प्रॉपर्टी लगी थी, लेकिन यहाँ पे लगेगी हमारी डायगोनल वाली प्रॉपर्टी कि जो डायगोनल होते हैं parallelogram के वो आपस में एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट करते हैं मतलब इक्वल पार्ट में, ये वाला जो पार्ट है ये इसके इक्वल है, ये वाला जो पार्ट है वो इसके इक्वल है, ठीक है। तो मीन्स कि जो हमारा यहाँ पे अगर हम यहाँ पे ओ मान रहे हैं तो आर ओ आर ओ हमारा बराबर है किसके, ओ एन के, ठीक है। और जो सेकंड है वो क्या है कि जो यू ओ है या फिर ओ यू है वो बराबर है ओ एस के, ठीक है। तो इन दोनों साइड के इक्वल होंगे। अब जो हमें वैल्यू दे रखी है वो हम रख देते हैं यहाँ पे। आर ओ किसके इक्वल दे रखी है, sixteen centimetre, O N x plus Y के, ठीक है। अब यहाँ पे O U Y plus seven के और ओ एस ट्वेंटी के, ठीक है। तो पहले कौन सा सोल्व करना आसान है, ये वाला सोल्व करना आसान है क्योंकि यहाँ तो दोनों की वैल्यू नहीं पता, यहाँ पे एक की वैल्यू है ए, हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन को उधर लेके जाएंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, y equal to twenty minus seven is equal to thirteen. तो y की वैल्यू कितनी आई, थर्टीन। अब ये जो y की वैल्यू आई है इसको हम इसके अंदर रख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम रखें तो sixteen is equal to x plus thirteen, तो थर्टीन को उधर माइनस में लेके जाएंगे तो sixteen minus thirteen is equal to three. तो x की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, थ्री सेंटीमीटर। अब कुछ ये भी सोच रहे होंगे कि हमने ऊपर भी तो निकाली थी x और y की वैल्यू, वो वाली यूज़ कर लेते, वो अलग Parallelogram की थी और वो अलग Parallelogram की है, ठीक है। तो इन दोनों Parallelogram का आपस में कोई लिंक नहीं है। मीन्स ये मान के चलो कि ये हमारा पार्ट ए है एट्थ क्वेश्चन का और ये हमारा पार्ट बी है क्वेश्चन एट्थ का, ठीक है। तो ये दोनों हमें सेपरेटली ही सोल्व करने थे। तो ये हमने इस फिगर के लिए सोल्व किया है जो नीचे वाला पोर्शन है, और ये वाला जो पोर्शन है ये हमने इस फिगर के लिए सोल्व किया था, ठीक है। तो ये इसलिए लिखा था मैंने फर्स्ट से और ये सेकंड के लिए, ठीक है। तो ये था हमारा एट्थ क्वेश्चन। तो अब हम चलते हैं हमारे नाइन्थ क्वेश्चन पे। तो अब हमारा नाइन्थ क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन में जो हमें दिया हुआ है यहाँ पे एक फिगर है, इन्होंने दे रखा है in the above both risk and clue are parallelogram. एक रिस्क नाम का और एक Parallelo Parallelogram दे रखा है क्लू नाम का, और वो दोनों के दोनों जो डायग्राम है अभी जो पीछे देखे हमने वो क्या थे, अलग अलग थे, लेकिन अब वे अलग अलग। तो अब हम जो नाइन्थ क्वेश्चन है वो करके देखते हैं यहाँ पे क्या आएगा हमारा नाइन्थ क्वेश्चन में। तो अब यहाँ पे देखो हमारे पास डायग्राम कैसा दिया हुआ है, यहाँ पे यहाँ पे हमें दो Parallelogram दिए हुए हैं, दो Parallelogram, एक ऐसा Parallelogram है ऐसे कुछ, ठीक है, जिसका नाम इन्होंने रिस्क दिया हुआ है आर आई एस के, ठीक है। और जो हमारा सेकंड Parallelogram है वो ऐसे दिया हुआ है, यहाँ से ये बिल्कुल तिरछा सा गया हुआ है, ये हमारी लाइन सेम जा रही है यहाँ पे भी, और इधर से भी ये लाइन ऐसे ही जा रही है, और ये लाइन ऐसे जाके यहाँ पे मिट कर रखी है, और इसका जो नाम दिया हुआ है क्लू, ठीक है। तो ये है हमारे दो Parallelogram, और ये लाइन भी यहाँ से जॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक ट्रायंगल बन रही है, ये भी, ये वाली भी, ठीक है, और ऊपर वाली भी। हमें ये वाला जो एंगल है ये एंगल कैलकुलेट करना है, इसका नाम एक्स दे रखा है हमें, और जो ये वाला एंगल है ये सेवेंटी डिग्री दे रखा है, और एक एंगल ये है जो हमारा वन ट्वेंटी डिग्री दे रखा है। तो अब देखिए हम इसको कैसे सोल्व करते हैं। तो अब यहाँ पे देखो आप, पहले पहले हमारे पास यहाँ पे ये एंगल दे दे रखा है, कौन सा, जिसको हम नाम दे सकते हैं एस के आर या फिर एंगल के भी बोल सकते हैं। तो एंगल के plus angle R equal to 180 degree. अब तो पता लग गया होगा आपको कि क्यों है ये 180 डिग्री के, क्योंकि ये एडजेसेंट एंगल है, ठीक है, parallelogram के। तो एडजेसेंट एंगल के कारण ये क्या होंगे, 180 डिग्री होगा। अगर इनका सम 180 डिग्री है हमारे पास, तो हम इस, अब इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे। अब इसकी वैल्यू कितनी है, वन एट, वन ट्वेंटी डिग्री है, तो ये 120 डिग्री उस साइड जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं 120 degree plus angle R equal to 180 degree. तो ये उधर गया, तो यहाँ से एंगल आर की वैल्यू कितनी आएगी, 180 माइनस 120 डिग्री, तो ये कितना आया यहाँ से 60 डिग्री, ठीक है। तो ये आया हमारा ये वाला एंगल। अब उसके बाद जो हम यहाँ से कैलकुलेट करेंगे, अब यहाँ पे देखो आप, ये जो एंगल है ये एंगल ऐसे है, ठीक है, और एक ये वाला एंगल देख लो आप, ये अंदर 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 वाला, ठीक है, जिसको हम एस आई सी भी नाम दे सकते हैं, ठीक है, या फिर एस आई एल बोल सकते हैं। तो यहाँ पे जो एंगल आर है हमारा वो इक्वल होगा एंगल एस आई एल के, इस एंगल के। क्यों? क्योंकि ये क्या है हमारे क्रॉस्पोंडिंग एंगल है, ठीक है, क्योंकि ये क्रॉस्पोंडिंग एंगल है और क्रॉस्पोंडिंग एंगल होते हैं जो वो इक्वल होते हैं। और ये क्रॉस्पोंडिंग एंगल parallelogram के केस में नहीं होते, ये हमारी कोई भी साइड हो, जैसे मान लो हमने कोई दो लाइन ड्रॉ कर दी ऐसे Parallel और उसमें से एक हमारी लाइन चली गई, तो जो ये वाला एंगल बनेगा और ये वाला एंगल बनेगा, ये एंगल इक्वल बनते हैं क्योंकि ये क्रॉस्पोंडिंग एंगल होते हैं, ठीक है। तो ये क्रॉस्पोंडिंग एंगल थे इसलिए ये इक्वल आए। तो इसका मतलब जहाँ आर आया वो कितना आया, 60 डिग्री आया। तो हम यहाँ पे इस एंगल को क्या बोल सकते हैं, 60 डिग्री बोल सकते हैं। तो यहाँ पे एंगल एस आई एल है जो हमारा 60 डिग्री आ गया, तो इसको हम नाम दे देंगे 60 डिग्री का। अब उसके बाद देखो, अब जैसे अब इसके ऊपर अप्लाई हो रहा है तो यहाँ पे भी है दो लाइन तो Parallel, ये वाली और ये वाली, ठीक है। तो और दोनों जो Parallel लाइन है इसका क्रॉस्पोंडिंग एंगल कौन सा होगा, ये वाला होगा। तो ये एंगल भी किसके इक्वल होगा, 70 डिग्री के। तो हम यहाँ पे लिखेंगे जो हमारा एंगल, ये कौन सा एंगल बना यहाँ पे ई सी आर, ठीक है। तो जो यहाँ पे ई सी आर एंगल है हमारा वो आया 70 डिग्री, क्योंकि वो भी क्रॉस्पोंडिंग एंगल है, ठीक है। अब उसके बाद देखो आप, ये हमारी एक ट्रायंगल है, तो अब इस ट्रायंगल को मान लो यहाँ पे हम पॉइंट को नाम दे देते हैं ओ। तो अब ओ आई सी जो ट्रायंगल है, ओ आई सी ट्रायंगल से हम क्या लगा सकते हैं यहाँ पे, ट्रायंगल रूल। ट्रायंगल रूल क्या बोलता है कि ट्रायंगल के सभी एंगल्स का सम जो होगा वो 180 डिग्री होगा। तो मतलब यहाँ पे one I plus C plus angle O equal आएगा 180 डिग्री के। अब एंगल इनकी वैल्यू तो पता है, इसकी वैल्यू पता नहीं, तो ये निकाल लेंगे। तो यहाँ से हमारी क्या वैल्यू आएगी, ये आएगी हमारी यहाँ पे value angle I plus angle I की वैल्यू कितनी है 60 डिग्री, एंगल सी की वैल्यू कितनी है 70 डिग्री, और एंगल ओ क्या है हमारा, ओ ही है, निकालना है अभी तो। तो ये हो गया। तो अब यहाँ पे 130 हो गया, 130 उधर जाएगा तो माइनस होएगा, तो यहाँ से एंगल ओ 180 माइनस 130 तो कितना आ गया 50 डिग्री।
ठीक है। तो अब ये एंगल हमारा 50 डिग्री है। अब ये दोनों क्या हैं, अपोजिट एंगल हैं, ठीक है, जिनके इन एंगल्स को अपोजिट एंगल क्यों बोलते हैं, क्योंकि इनके आपस में सिर मिले होते हैं, ठीक है। जैसे ये वाला एंगल है जो, ये एंगल पूरी तरह इससे मिला हुआ है, तो ये जो दोनों एंगल हैं ये क्या होंगे, इक्वल। तो इसीलिए हमारा जो एक्स एंगल होगा वो इक्वल होगा किसके, 50 डिग्री के, ठीक है। तो ये था हमारा जो नाइन्थ क्वेश्चन था। तो यहाँ पे ये एंगल हमारा किसके इक्वल आया, 50 डिग्री के इक्वल आया। अब उसके बाद है हमारा टेंथ क्वेश्चन जो हमें करना है, लास्ट क्वेश्चन है हमारा इस एक्सरसाइज का। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप रिपीट करके भी देख सकते हो, और अगर फिर भी सोल्व नहीं होती, नहीं समझ में आता, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी पूछ सकते हो। तो अब जो हमारा टेंथ क्वेश्चन है वो है explain how this figure is a trapezium which of two side are parallel. अब एक फिगर दे रखा है हमें और उस फिगर के बारे में हमें ये बताना है कि वो हमारा ट्रेपीजियम कैसे है, ठीक है। तो अब ट्रेपीजियम देखते हैं हम ये कैसे बना हुआ है हमारे यहाँ पे, जो फिगर इसके अंदर दे रखा है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे हमें फिगर दिया हुआ है ये वाला ऐसे, ठीक है। तो अब हमें ये वाला एंगल है वो हंड्रेड डिग्री है और जो ये एंगल दे रखा है ये एट्टी डिग्री दे रखा है। अब हमें ये देखना है कि ये प्रूफ करना है कि ये हमारा क्या है, ट्रेपीजियम है, ठीक है। तो ट्रेपीजियम है ये कैसे प्रूफ हम कर सकते हैं, अब ये देख लेते हैं हम। तो यहाँ पे क्या है, जो हमारी हमें क्या करना है, ट्रेपीजियम की जो हमें पता है कि ट्रेपीजियम कौन सा होता है जिसकी एक पेयर ऑफ जो sides होती हैं वो क्या हो, Parallel हो। तो वैसे तो देखने में पता लग रहा है लेकिन हमें प्रूफ भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या है, जब हम ट्रांसवर्सल लाइन इंटरसेक्ट कर रही है two lines in in such a way that sum of the adjacent angle of some same side transversal is 180 degree. अब हमें पता है कि एडजेसेंट एंगल्स का जो सम होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री का होता है parallelogram में भी और और भी किसी Quadrilateral की अगर हम बात करें तो उसमें होगा, ठीक है। तो अगर ये 180 डिग्री होगा तो इसका मतलब 100 प्लस 100, 100 प्लस 80, 180 डिग्री। तो ये तो हमारा यहाँ से प्रूफ हो गया कि जो हमारी ये दोनों लाइन है ये दोनों क्या हैं, Parallel हैं। कौन सी, एन एन एम और के एल। तो देखो यहाँ पे जब हमारे पास कोई भी दो लाइन होती हैं, अगर उनमें से एक ट्रांसवर्सल लाइन जिसको हम स्लैंट लाइन भी बोलते हैं, थोड़ी तिरछी लाइन भी बोलते हैं, वो क्रॉस करके जाती है, तो क्या हो, अगर उसके जो एडजेसेंट एंगल होते हैं, जैसे इसका ये एडजेसेंट एंगल है, ठीक है, अगर वो दोनों का सम 180 डिग्री है तो इसका मतलब जो दोनों जो लाइंस हैं वो हमारी क्या हैं, Parallel हैं। ये हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है जब हमने लाइन लाइन सेगमेंट ये पढ़े होंगे आपने सिक्स क्लास में, ठीक है, सिक्स सेवन्थ क्लास में हमारे पास आते हैं ये। तो उस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग ये प्रॉपर्टी अगर हम यहाँ अप्लाई करें कि अगर क्या हो, अगर हमें ये चेक करना हो कि दो लाइन हमारी Parallel है या नहीं, तो हम क्या करेंगे, उसके एडजेसेंट एंगल को ऐड करके देख लेंगे। तो हमने क्या किया, यहाँ पे जो लाइन थी हमारे पास एक एन एम लाइन थी और दूसरी के एल लाइन थी, इसके जो एडजेसेंट एंगल हैं इनमें से ये जो हमारी ट्रांसवर्सल लाइन ये एम एल क्रॉस करके जा रही थी, ठीक है। तो हमने इसके जो एडजेसेंट एंगल थे, एक हंड्रेड डिग्री था, एक एट्टी डिग्री था, इनको दोनों को ऐड करके देख लिया तो हमने देखा कि वो कितने आ रहे थे, वन एट्टी डिग्री आ रहे थे। तो यहाँ से प्रूफ हो गया कि जो हमारा के एल है वो Parallel है एम एन के, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारा यहाँ से आया कि हमारा एक पेयर ही हमें पता करना होता है ना कि एक कोई भी एक पेयर अगर हमारा Parallel हो तो वो हमारा क्या होगा, ट्रेपीजियम। तो इससे यहाँ पता लग गया कि हमारा जो के एल एम एन ये Parallel जो Quadrilateral है ये इसमें एक one pair of Parallel line present है, ठीक है। और Parallel लाइन प्रेजेंट है एक पेयर में, तो इसका मतलब ये क्या है हमारा ट्रेपीजियम है, ठीक है, ट्रेपीजियम है। आई समझ में बात, ठीक है। अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा रिपीट करके देख लो, बैक करके, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर लिखना है, लिखने का मटेरियल पता करना है तो क्या लिखोगे, वो लिखोगे when a transversal line intersect two lines in such a way that the sum of the adjacent angles on the same side of transversal is 180 degree, then the line are parallel to each other. ये सारी जो बातें मैंने ऐसे करके लिखी हुई है, ये आप वर्ड्स में ऐसे लिख सकते हैं कि जब हमारे पास क्या हो, दो लाइंस हों और वो दोनों Parallel कब होंगी, जब उनके एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री होगा। अब यहाँ पे हमने चेक कर लिया, इनका दोनों का 180 डिग्री था, तो इसका मतलब ये दोनों जो लाइन थी हमारी वो क्या आ गई, Parallel. और हमें पता है कि ट्रेपीजियम में एक ही पेयर Parallel होता है, ठीक है। अब जो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन नहीं था, ठीक है, अब हमारे पास इलेवेंथ क्वेश्चन भी है यहाँ पे। तो जो इलेवेंथ क्वेश्चन है वो है हमारा यहाँ पे दे रखा है, हमें यहाँ पे एंगल निकालना है सी, और हमें एक ट्रेपीजियम दिया हुआ है जिसके अंदर ए बी Parallel है हमारा डी सी के। तो वही सेम प्रॉपर्टी यहाँ पे लगेगी, जैसे हमें पता था दो Parallel लाइन कब होती है, जब उनके दोनों एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री के इक्वल आए। अब हम अपोजिट कर देंगे। अब यहाँ पे ट्रेपीजियम ऐसा दे रखा है ऐसे करके, ठीक है, और ये एंगल दे रखा है हमें 120 डिग्री और इसका नाम दे रखा है ए बी सी डी। तो अब यहाँ पे कै, इसको कैसे सोल्व करेंगे हम, इसको सोल्व करेंगे इस इसके बेस पे कि हमारा ये 120 डिग्री है और ये दोनों लाइन Parallel हैं, ये भी Parallel है किसके, इसके। अब हमें पता है कि जब भी दो लाइन Parallel होती हैं तो उनके जो एडजेसेंट एंगल होते हैं उनका सम कितना आएगा, 180 डिग्री। तो इसको हमने मान लिया एक्स। तो अब ये Parallel गिवन है, ठीक है, इट इज़ गिवन. अगर ये गिवन है तो इसका मतलब हमारे पास क्या होगा, इसलिए हमारे पास जो एंगल एक्स है और एंगल बी है वो इक्वल होंगे 180 डिग्री के। अब एंगल एक्स की वैल्यू तो निकालनी है और एंगल बी हमारा यहाँ पे 120 डिग्री है, तो इसको हम इसके अंदर रख देंगे और यहाँ पे इसको माइनस में लेके जाएंगे तो ये 180 माइनस 120, तो यहाँ पे आएगा हमारा 60 डिग्री। तो ये था हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन जो बहुत ही आसान और सिंपल था, ठीक है। अब जो हमारे पास है, हमारे पास है वो ट्वेल्थ क्वेश्चन। अब ट्वेल्थ क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, find the measure of angle P and S. अगर यहाँ पे हमारे एस और पी, एस पी और हमारा आर क्यू है वो Parallel हैं, तो यहाँ पे भी हम सेम ऐसे ही इसको ट्राई करेंगे। देखो यहाँ पे क्या दे रखा है हमें, सेम ऐसी ही हमें एक ट्रायंगल दी हुई है, सॉरी ट्रेपीजियम जो है, ये ऐसे ऐसा एक हमें ट्रेपीजियम दे रखा है जिसके अंदर सिर्फ दो ही लाइन हमारे Parallel हैं, ये वाली और ये वाली, और जिसका नाम दिया हुआ है पी क्यू आर और एस। ये एंगल है हमारा 130 डिग्री और ये एंगल हमें दिया हुआ है 90 डिग्री। ऐसे जो सिंबल हो तो उसका मतलब वो कितने डिग्री का एंगल होता है, 90 डिग्री का। तो अब हमें यहाँ पे एस और पी की वैल्यू निकालनी है। तो इसको निकालने के लिए अब हम क्या करेंगे, अब ये दोनों Parallel हैं, हमें गिवन है कि हमारी यहाँ पे एस पी है जो वो Parallel है आर क्यू के। तो उस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो हमने लास्ट क्वेश्चन किया था कि जो Parallel लाइंस होती हैं उसके एडजेसेंट एंगल का जो सम होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री होता है। वो प्रॉपर्टी लगा के हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये एक ये थी Parallel और एक ये थी Parallel, तो इसका एक एंगल तो ये है और दूसरा एंगल ये है, तो इसकी जो एडजेसेंट यहाँ पे एंगल होगा इनका दोनों का सम कितना होगा हमारा, तो यहाँ पे जो angle S plus angle R है वो इक्वल होगा 180 डिग्री के, और एंगल एस की वैल्यू हमें निकालनी है, एंगल आर हमारा 90 डिग्री है, तो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, तो कितना आएगा यहाँ पे S is equal to 180 degree minus 90 degree, तो कितना बन गया यहाँ पे, ये हमारा 90 डिग्री बन गया, ठीक है। तो अब हमारा जो यहाँ पे एंगल बन गया वो कितना बन गया यहाँ पे 90 डिग्री, ठीक है। तो 180 में से हमने जब माइनस नाइन्टी किया तो 90 डिग्री हमारा एंगल यहाँ पे आ गया। तो अब जो हमारे पास यहाँ पे नेक्स्ट है, तो नेक्स्ट अब हमें P, यहाँ पे S की वैल्यू तो मिल गई, अब हमें यहाँ पे P की वैल्यू भी चाहिए। तो P की वैल्यू के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब ये भी देखो, अब ये हमारा क्या है Quadrilateral है, और Quadrilateral के हमारे सभी एंगल्स का सम कितना होता है 360 डिग्री, तो ये प्रॉपर्टी लगा लो या फिर यहाँ से इसके अकॉर्डिंग भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे आ, किसी भी तरीके से निकाल सकते हो, सेम ही आंसर आएगा। तो हम अगर ये तो हमने लगाई एडजेसेंट वाली लगा ली यहाँ पे, तो एडजेसेंट के अकॉर्डिंग तो 90 डिग्री ये वाला एस आ गया। अब अगर पी निकालें तो पी भी एडजेसेंट के अकॉर्डिंग भी निकाल सकते हैं, क्योंकि ये भी तो Parallel लाइन ही है, ठीक है, और ये भी Parallel लाइन, तो इसके भी एडजेसेंट एंगल सेम होने चाहिए, तो ये एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री होना चाहिए। तो यहाँ पे angle P plus angle Q equal to 180 degree, और एंगल P की वैल्यू तो हमें निकालनी है, और एंगल Q की वैल्यू है हमारी 130 डिग्री जो दे रखी है, और 180 डिग्री, तो 130 डिग्री इसमें से जाके माइनस हो जाएगा, तो यहाँ से बचेगा 180 माइनस 130 डिग्री। तो जब इसको माइनस करेंगे तो ये आएगा हमारा 50 डिग्री, तो ऐसे 50 डिग्री आना है। और अगर हम वो लगा दें यहाँ पे कि हमें पता है Quadrilateral के सभी जो एंगल्स का सम होता है, angle P plus angle Q plus angle R plus angle S, वो किसके इक्वल होएगा 360 डिग्री के। तो अब एंगल P हमारा निकालना है यहाँ पे, एंगल Q हमारा दे रखा है कितना 130 डिग्री, और एंगल आर हमारा यहाँ पे है 90 डिग्री और एंगल एस भी 90 डिग्री और ये हमारा 360 डिग्री। तो जब हम इनको सभी को ऐड करेंगे 90 प्लस 90 180 और 180 में इसको ऐड करेंगे तो ये zero eleven one carry three hundred ten. तो यहाँ पे आ गया हमारा angle P plus three hundred ten equal to three sixty degree. अब 310 उधर माइनस में जाएगा तो यहाँ से एंगल पी की वैल्यू कितनी आएगी, 360 माइनस थ्री हंड्रेड टेन। तो ये कितना बच गया यहाँ से 50 डिग्री। तो ऐसे भी करके हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये था हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। और आज हमने पूरी जो हमारी 3.3 एक्सरसाइज है वो कंप्लीट कर ली है और हमने कोई भी यहाँ पे कोई भी न्यूमेरिकल या फिर कोई भी एग्जाम्पल इसका नहीं छोड़ा कि जो हमारा रहता हो, ठीक है। तो हमारी कंप्लीट हो चुकी है बिल्कुल प्रॉपरली, हर एक एग्जाम्पल और हर एक न्यूमेरिकल हमने यहाँ पे सोल्व किया है। और यह आपको ऐसे ही आगे इन फ्यूचर भी हर एक जो आपकी एक्सरसाइज है तो उसके हर एक के क्वेश्चन और एग्जाम्पल्स के सॉल्यूशन आपको यहाँ पे मिलेंगे। और साथ में ही जो बेस होता है स्टार्टिंग में एनसीईआरटी बुक्स के पे दिया होता है, ठीक है, उसकी भी अच्छी से अच्छी एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूले, जिससे आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और इसके अलावा आपको कोई भी क्वेरी है किसी भी कंसेप्ट से रिलेटेड किसी भी वीडियो में, ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। और तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे थ्री पॉइंट जो हमारा फोर्थ चैप्टर है उसको उसके साथ, ठीक है। उसके अंदर हमारी ज्योमेट्री है तो हम ज्योमेट्री को डिस्कस करेंगे। ऐसे ही आप, आपको जितनी जल्दी हो सकेगी आपकी जो फोर्थ एक्सरसाइज है वो कंप्लीट करवा दूंगी। जैसे ये हमने जो हमारी थर्ड थर्ड जो चैप्टर है हमने सिर्फ चार वीडियो में ही हमने अपना कंप्लीट कर लिया है, तो आप ये ज़रूर देख लेना, जिससे आपका ये बेस क्लियर होगा। और यही जो कंसेप्ट है आगे हमारी जितनी भी एक्सरसाइज या जितने भी चैप्टर आएंगे उनके अंदर यूज़ होंगे, तो इसलिए आपको इसको भी समझना बहुत ज़रूरी है। और मैंने आपको हर एक जो फैक्ट है वो बिल्कुल छोटे से छोटा फैक्ट भी आपको बिल्कुल ध्यान से समझाया है, तो इसलिए आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पर भी क्लिक करना और मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरी वीडियो को इतना शेयर कर दो कि मेरी वीडियो वायरल हो जाए, ठीक है। तो इसलिए आप मेरी तो बने रहिए Study lover Meena के साथ और ऑल द बेस्ट. पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।